तो हमने लेक्चर वन I U P A C के लेक्चर वन में हमने पढ़ा था कार्बन चैन की selection, numbering of carbon chain और नेमिंग रूल हमें आज पढ़ना है दूसरे लेक्चर में। लेकिन कुछ बच्चों का डाउट आ रहा था कि कार्बन चैन कैसे बन रही है, ये वैलेंसी क्या होती है, बहुत सारे बच्चों का बहुत डाउट आ रहा था। थोड़ा रूलिंग में उनको दिक्कत हुई, पांच रूल बताए गए थे, उस रूल में उनको थोड़ा कंफ्यूजन हो रहा है। तो आज थोड़ा सा क्विक रिवीजन करेंगे, फिर से समझाने का कोशिश करेंगे, और जिन बच्चों को नहीं समझ में फिर भी आए तो वो ग्रुप में ऐड होंगे, तो ग्रुप में आके पूछ सकते हैं उनको जो भी डाउट आए, ठीक है। और चलो ठीक है, फिर स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। सो I U P A C lecture two है आज। तो अब पहले हम लोग कार्बन चैन सीखते हैं कि कार्बन चैन बन कैसे रही है। देखो ऐसे कोई कार्बन चैन मान लो दी हुई है, ठीक है। अब देखोगे कि, कि ये कैसे हो रहा है। देखो ये कार्बन चैन है, इसको हम अगर नंबरिंग करेंगे तो वन, ये वन, ये two, three, four, five, six, seven, eight. इसको हम ऐसे एक तो लिख सकते हैं और इसको हम ऐसे भी तो लिख सकते हैं, C H three, C H two, C H two, C H two, C H two, C H two और एक दो तीन चार पाँच छः सात और ये आठ। अब देखो यहाँ पे चेक करो, यहाँ पर कार्बन के साथ तीन हाइड्रोजन लगे हुए हैं, तो कार्बन के साथ यहाँ भी तीन हाइड्रोजन लगे होंगे। इसको हम शॉर्ट में करने के लिए ऐसे कार्बन चेन बना देते हैं, ठीक है। देखो यहाँ पर दो है, अब देखो कार्बन यहाँ पर एक कार्बन लगा हुआ है यहाँ पे, तो यहाँ पर देखो कि कार्बन कितने बॉन्ड बना रहा है। देखो कार्बन यहाँ लगा हुआ है तो एक दो तीन चार, कार्बन एक बॉन्ड से जुड़ा था, मतलब उसके पास तीन हाइड्रोजन होगा। अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर ये नंबर दो वाला है हमारा, यहाँ कार्बन के साथ कितने हाइड्रोजन है, देखो दो हाइड्रोजन है। अब यहाँ पर देखो कार्बन कितने बॉन्ड बना रहा है, एक ये बॉन्ड बना रहा है, एक ये बॉन्ड बना रहा है, तो इसके पास कितने हाइड्रोजन बचे, क्योंकि कार्बन की वैलेंसी चार होती है। अब पहले वैलेंसी सीखते हैं, वैलेंसी क्या होती है। देखो कार्बन का जो एटॉमिक नंबर होता है वो सिक्स होता है। अब कार्बन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करेंगे तो क्या होगा, देखो one S two, two S two और टू पी टू ये होगा, मतलब टू और फोर। तो जो लास्ट का नंबर होता है एट माइनस फोर जब करते हैं, एट नंबर उसके ऑक्टेट से उसको माइनस करते हैं तो हमारा चार आया। तो इससे हमको पता चला ये इसकी वैलेंसी होगी, मतलब कार्बन चार बॉन्ड बना सकता है। ओके, क्लियर है, अब यहाँ से पता चल गया ना। अब यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर देखो कार्बन कितने हाइड्रोजन कितने बॉन्ड बना रहे हैं, दो बॉन्ड बना रहा है, तो कार्बन के पास कितना बचा, दो बॉन्ड बना लिए, दो बचे, तो इसके पास दो हाइड्रोजन हो। यहाँ पर देखो दो हाइड्रोजन है। वैसे यहाँ पर चेक करो, यहाँ पर देखो कार्बन दो बॉन्ड बना रहा है, यहाँ पे दो हाइड्रोजन लगे होंगे ऐसे, यहाँ पर बना रहा है, यहाँ पर दो हाइड्रोजन लगे होंगे, यहाँ पे भी दो हाइड्रोजन, यहाँ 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 सब दो हाइड्रोजन। अब यहाँ पे देखो एट्थ नंबर में देखो सी एच थ्री है, ठीक है, तीन हाइड्रोजन लगे हुए हैं। यहाँ कार्बन बॉन्ड कितने बना रहा है, सिर्फ एक बॉन्ड बना रहा है, तो यहाँ पर तीन हाइड्रोजन से लग जाएंगे। क्लियर है आप सबको?
कोई डाउट नहीं है चैन में कि चैन कैसे बन रही थी। अब चलो थोड़ा सा नेमिंग में दिक्कत हो रही थी, सॉरी रूलिंग में दिक्कत हो रही थी कि कार्बन चैन का जो नंबरिंग करते थे, रूल जो बनाए थे पांच, उसमें थोड़ा दिक्कत थी। चलो एक बार फिर से उसको डिस्कस करते हैं। चलो ओके, तो हमारा फर्स्ट रूल क्या था? Longest chain. Longest chain हमारा फर्स्ट रूल था। शॉर्ट में लिखते हैं, इसके पहले वाले वीडियो में पूरा अच्छे से लिखा गया है, इसमें शॉर्ट में लिखेंगे और जल्दी से समझेंगे, क्विक करेंगे। तो देखो लॉन्गेस्ट चैन फर्स्ट था। अब मान लो जैसे कोई ऐसे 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 दिया हुआ है, कोई चैन दी हुई है, यहाँ से ऐसे जुड़ा हुआ है। अब यहाँ से नंबरिंग करो, one two three four five six seven eight, four five six seven, यहाँ पर एट और ये देखो नाइन। अब यहाँ पर देखो, यहाँ पे क्या हो रहा है, ओके, तो देखो नंबरिंग करो, इधर से देखो एट आ रहा है और इधर से देखोगे आप अगर इधर वाली चैन को देखोगे तो इधर six seven eight nine, nine carbons लगे हुए हैं, इधर एट कार्बन लगे हुए हैं। तो हम इसको प्रेफरेंस देंगे, इस वाली चैन को, हम इस वाली चैन को सेलेक्ट करेंगे। ठीक है, डन हो गया। चलो आप जल्दी से स्टार्ट, जल्दी से दूसरा रूल करते हैं। दूसरा रूल हमारा क्या था? Second rule is more number of branches, more number of branches, ये हमारा सेकंड रूल था। मोर नंबर ऑफ ब्रांचेस का क्या मतलब है? देखो मान लो कि ऐसे दे रखा है हमारा, कोई एग्जांपल लेते हैं, ऐसे ऐसे ये, ओके नंबरिंग करते हैं, one two three four five six seven eight. ठीक है, अब इधर से देखो एट नंबर की कार्बन चैन बन रही है, इधर से देखो one two three four five six seven eight, इधर से भी एट नंबर की कार्बन चैन बन रही है, इधर देखो four five six seven eight, इधर से भी एट नंबर की कार्बन चैन बन रही है। अब हम क्या करें, हमसे तो कहा गया था लॉन्गेस्ट चैन सेलेक्ट करना है, पर इसमें तो सारी चैन लॉन्गेस्ट है, मतलब सारी इक्वल है, एट एट की है। अब क्या करेंगे, अब इसके लिए हम अपना दूसरा रूल फॉलो फॉलो करेंगे, मोर नंबर ऑफ ब्रांचेस। जिस चैन में नंबर ऑफ ब्रांचेस ज्यादा होंगी उस चैन को हम सेलेक्ट करेंगे। ठीक है, चलो देखो इस वाले को पहले देखो, इस वाले में देखोगे आप तो कितनी आपको चैन मिल रही है, एक। इसके देखो चैन में हमको इससे मतलब नहीं है, जो डायरेक्ट जुड़ा हुआ है हमको सिर्फ उससे मतलब है, उसी को हम ब्रांच कहेंगे। अब देखो इस वाले फोर कार्बन से देखो कौन सा एक ही तो जुड़ा हुआ है, एक ही कार्बन के जुड़ा, आगे कितनी भी ब्रांच फैले हमको उससे मतलब नहीं है, हमको सिर्फ देखना है मेन कार्बन चैन से कितनी है। तो ये एक ब्रांच हुई, सिर्फ एक ब्रांच लगी हुई है। अब आओ दूसरा देखो फोर, अब ये वाला एक तो ये भी हो सकता है, ये भी आठ नंबर की है। अब इसके साथ देखो एक एक देखो ये वाला ब्रांच जुड़ा हुआ है और एक ये ब्रांच जुड़ा हुआ है। अब इसमें दो, इस वाले को लेते हैं हम तो इसमें दो ब्रांचेस है। अब आओ तीसरे वाले को देखते हैं, एक हमारा ये भी तो बन सकता है, एक ये भी तो है, ये भी तो लाइन में लगा हुआ है, एक ये चैन हमारी बन सकती है। अब इस वाले चैन में देखो क्या हो रहा है, इस वाले चैन में एक ये ब्रांच बन रही है, एक इस वाले चैन को देख रहे हैं तो एक ये ब्रांच भी बन रही है और एक ये ब्रांच बन रही है। इस वाले चैन में देखो तीन ब्रांच बन रही है। तो हम कौन सी चैन सेलेक्ट करेंगे, ये ग्रीन वाली चैन सेलेक्ट करेंगे। ओके, अब और जल्दी से करते हैं। थर्ड रूल क्या था हमारा, थर्ड रूल था हमारा first locant lower numbering. First locant, locant means branch, side chain, it's called also side side chain, lower numbering, ठीक है। ओके, लोअर नंबरिंग और एग्जांपल करते हैं, एग्जांपल से समझते हैं क्या है। देखो ये ये लगा हुआ है, अब नंबरिंग करो, नंबरिंग करते हैं जल्दी से, one two three four five, एक तो ये हो गया। अब दूसरा ये भी तो हो सकता है, दूसरा तो हम इधर से भी नंबरिंग कर सकते हैं, वन टू थ्री और फोर फाइव, एक इधर से नंबरिंग हो सकती है। अब हम क्या करें, अब हम करेंगे थर्ड रूल हमारा फॉलो होगा कि अगर दोनों साइड से अगर हम कंफ्यूज हो कि हम इधर से नंबरिंग करें कि उधर से नंबरिंग करें, then हमारा थर्ड रूल आता है फर्स्ट लोकेंट लोअर नंबरिंग। हमारा जो फर्स्ट लोकेंट है, लोकेंट में साइड चैन, जो हमारी ये साइड चैन लगी हुई है, जो लोकेंट है, जो ब्रांच है, उसका जो नंबरिंग है वो सबसे लोअर होना चाहिए। इधर से अगर हम बढ़ते हैं, देखो इधर से बढ़ेंगे तो दूसरे नंबर पे आ रहा है, इधर से बढ़ेंगे तो हमारा फोर्थ नंबर पे आ रहा है। Then हम किसको प्रेफरेंस देंगे, फर्स्ट, इस वाले को, क्योंकि इसका लोअर नंबरिंग हो रहा है, ठीक है, लोअर मतलब कम नंबर पे ही इसका ब्रांच आ जा रहा है। अब आओ जल्दी से फोर्थ रूल की ओर बढ़ते हैं। चलो एक दो एग्जाम्पल और कर लेते हैं, थोड़ा बच्चे बोल रहे थे एग्जाम्पल ज्यादा करवाइए। चलो अगला एग्जाम्पल देख लेते हैं।
ये मान लो ये है, ठीक है। चलो इसका नंबरिंग करो जल्दी से, one two three four five six seven. अब इधर से हमारा फिफ्थ नंबर पे ब्रांच आ रहा है। अगर हम इधर से नंबरिंग करते हैं, जल्दी से करो, जल्दी से जल्दी से, इधर से करते हैं one two three four five six seven, इधर से नंबरिंग किया तो क्या हो गया, इधर से हमारा थर्ड नंबर पे आ गया है। तो हम नंबरिंग किधर से करेंगे, इधर से नंबरिंग करेंगे, है ना। चलो और एग्जांपल्स देखते हैं थोड़ा। ये ठीक है, ये दे रखा है। अब चलो, अब देखो इसमें तो दो दो ब्रांचेज आ गई हैं। अब हम क्या करें, तो हमको मतलब नहीं रखना है, हमको सिर्फ और सिर्फ फर्स्ट लोकेंट देखना है, हमको फर्स्ट ब्रांच देखनी है। देखो फर्स्ट ब्रांच में क्या हो रहा है, one two three four five six seven. इधर से अगर हम काउंटिंग करते हैं तो हमारा जो फर्स्ट ब्रांच आ रहा है वो ये वाला आ रहा है। अगर हम इधर से काउंटिंग करते हैं वन टू थ्री फोर, इधर से अगर काउंटिंग करेंगे तो फर्स्ट ब्रांच ब्रांच और लोकेंट जो हमारा आ रहा है वो फोर्थ नंबर पे आ रहा है। Then तो अब हमने क्या कहा था, फर्स्ट लोकेंट, तो इधर से काउंटिंग कर रहे हैं तो हमारा फर्स्ट फोर पे आ रहा है, इधर से काउंटिंग कर रहे हैं टू पे आ रहा है। तो हम किसको प्रेफरेंस देंगे, हम इधर से नंबरिंग करेंगे क्योंकि इधर से लोअर फर्स्ट लोकेंट जो हमारा आ रहा है वो कम नंबर पे आ रहा है। ठीक है, समझ में आया। अब आते हैं हम अपने फोर्थ रूल पे। देखो फोर्थ रूल हमारा क्या कहता है, फोर्थ रूल हमारा कहता है कि locant sum rule, locant sum rule. चलो इसको समझते हैं, एग्जाम्पल लेते हैं। ओके, अब चलो जल्दी से नंबरिंग करते हैं, one two three four five six and seven. अब देखो अगर हम इधर से नंबरिंग करते हैं तो वन और टू दूसरे नंबर पे हमारा फर्स्ट लोकेंट आ रहा है। इधर से अगर हम नंबरिंग करते हैं वन टू तो फर्स्ट लोकेंट आ रहा है। अब हम क्या करें, दोनों साइड से आ रहा है, इधर तो इधर से भी आ रहा है दूसरे नंबर पे लोकेंट हमारा, इधर से भी आ रहा है दूसरे नंबर पे। अब हम कंफ्यूज होंगे, अब हम क्या करें, तो इसके लिए हमारा आया फोर्थ रूल। अब फोर्थ रूल देखो क्या कहता है, फोर्थ लोकेंट सम रूल क्या कहता है हमारा, ये है देखो नंबरिंग रूल, जो लोकेंट है उसका जो सम रूल है वो लोअर होना चाहिए। ठीक है, चलो इधर से करो तो वन और टू, टू प्लस इधर देखो थ्री, एक लोकेंट हमारा थर्ड पे आ रहा है तो थ्री प्लस एक लोकेंट हमारा सिक्स पे आ रहा है प्लस सिक्स। अब अगर तीनों को ऐड करो six three nine two eleven. अब इधर से अगर हम नंबरिंग करते हैं तो देखो फर्स्ट सेकंड जो हमारा लोकेंट आ रहा है वो इधर से दूसरे नंबर पे एक आ रहा है, एक इधर आ रहा है one two three four five, एक फिफ्थ नंबर पे आ रहा है, एक देखो ये सिक्स, ये सिक्स नंबर पे आ रहा है। अब ऐड करो, इसको ऐड करोगे तो थर्टीन। अब हमारा क्या कह रहा है, जो लोकेंट का सम रूल है वो लोअर होना चाहिए। तो अगर इधर अगर हम काउंटिंग कर रहे हैं तो इलेवन आ रहा है, इधर थर्टीन आ रहा है, तो ये ये वाला हम प्रेफरेंस इसको देंगे इलेवन वाले को, मतलब हम नंबरिंग इधर से करेंगे क्योंकि इधर का जो लोकेंट सम रूल आ रहा है वो लोअर आ रहा है। क्लियर है, एकदम क्लियर है। चलो अब हम देखते हैं फिफ्थ रूल हमारा क्या था। Fifth rule is alphabet rule. Alphabet rule, देखो अल्फाबेट रूल क्या कहता है। अल्फाबेट रूल कहता है कि मान लो एग्जाम्पल और लेते हैं, ये ये मान लो कोई एग्जाम्पल ली है, चलो नंबरिंग करते हैं one two three four five six seven. इधर से नंबरिंग करेंगे तो थर्ड नंबर पे हमारा लोकेंट आ रहा है। इधर से अगर हम नंबरिंग करते हैं one two three four five six seven, इधर से हम नंबरिंग करते हैं तो हमारा जो आ रहा है वो थर्ड नंबर पे आ रहा है। इधर से अगर नंबरिंग करते हैं वो भी थर्ड नंबर पे आ रहा है। अब हम क्या करें, अब हम क्या करेंगे, अब हमारा अल्फाबेट रूल आता है। अल्फाबेट रूल क्या कहता है, इधर देखो थर्ड नंबर पे हमारा मेथ मेथिल ग्रुप लगा हुआ है और इधर देखो लगा हुआ है एक एक और दो, दो कार्बन की चैन लगी हुई है, मतलब एथ, तो इधर एथिल लगा हुआ है। अब इनमें दोनों में देखेंगे कि एथिल और मेथिल में अल्फाबेट किसका पहले आता है, तो ए बी सी डी पढ़ो आप, तो इसमें ई पहले आता है, तो हम इसको प्रेफरेंस देंगे, मतलब हम काउंटिंग इधर से करेंगे क्योंकि एथ पहले आ रहा है। ओके चलो फिफ्थ रूल, सारे पांचों रूल हमने रिवाइज कर लिए हैं। अब जल्दी से बढ़ते हैं नेक्स्ट अपने लेक्चर टू के की तरफ बढ़ते हैं। ठीक है, I U P A C lecture two. ठीक है, तो अब चलो, हाँ तो हमने कल डिस्कस किया था वर्ड रूट के बारे में। वर्ड रूट पहले वाले के बारे में डिस्कस कर ही लिया था कि एक कार्बन वाले को मेथ, दो कार्बन वाले को एथ, सो ऑन सो ऐसे किया था। और एक फॉर्मूला भी लिखा था। फॉर्मूला क्या था हमारा, naming rule for all organic chemistry prefix plus word root plus suffix. Suffix में भी क्या था हमारा पहले primary suffix then secondary suffix, ठीक है। तो इसमें सबसे पहले वर्ड रूट तो आपको पता ही चल गया वर्ड रूट क्या है। अब हम प्रीफिक्स के बारे में आज डिस्कस करेंगे, डिटेल में डिस्कस करेंगे प्रीफिक्स। अब देखो प्रीफिक्स क्या होता है। तो प्रीफिक्स, एक minute, okay, then prefix, naming of locant, branch, side chain is prefix. Naming of locant, जो हम ऐसे कार्बन चैन लेते थे उसके बाद उसमें जो ऐसे बगल में लगा होता था हमारा जो ब्रांच लगी होती थी उसको हम प्रीफिक्स, अगर वो लगा हुआ है तो हमको प्रीफिक्स ऐड करना होगा। In an organic compound has branching the prefix will be added, ठीक है, बता ही दिया मैंने क्या है ये। तो अगर ऑर्गेनिक कंपाउंड में ब्रांचिंग हुई है तो हमको प्रीफिक्स लिखना पड़ेगा। अब देखो प्रीफिक्स कैसे होता कैसे है, देखो कैसे उसको कैसे करेंगे। मान लो ये ऐसे कुछ दिया हुआ है और यहाँ पर हम हमारा कोई ऐसा लगा हुआ है, ठीक है, ऐसे कोई साइड चैन लगी हुई है, तो ये जो साइड चैन है, ये सी एच थ्री, ये जो साइड चैन है इसको हम क्या बोलेंगे, इसको बोल इसको हम प्रीफिक्स, अगर ये लगा हुआ है तो हमको प्रीफिक्स ऐड करना पड़ेगा। प्रीफिक्स देखो कैसे ऐड करते हैं, तो C H three, C H three कैसे, इसको हम बोलते हैं अल्काइल। अल्काइल जब हम सी एच फोर होता है, सी एच फोर का जो फॉर्मूला होता है C N H two N plus two होता है। इसी में से अगर एक हाइड्रोजन हम कम कर दें, अब एक हाइड्रोजन कम क्यों होता है इसका भी लॉजिक समझो, क्योंकि देखो यहाँ पर जब ब्रांचिंग होगी तो उसको एक बॉन्ड से तो जुड़ना ही पड़ेगा। अब जब एक बॉन्ड से वो जुड़ेगा तो एक हाइड्रोजन तो कम होगा, जब एक हाइड्रोजन कम हो जाता है तो वहां पर आ जाता है एल्काइल ग्रुप, ठीक है। अब देखो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर अगर एक कार्बन है, एक कार्बन वाले को हम बोलेंगे मिथ, ठीक है, और बाद में हम उसका सफिक्स क्या जोड़ देंगे, इल, तो हमारा ये हो गया मिथाइल। तो जितनी भी आपको ब्रांचेस मिलेंगी वो हमेशा एल्काइल ग्रुप की होगी। अब मान लो ये ऐसे भी हो सकता है, एक तो सी एच थ्री हो गया, मेथ प्लस आइल जोड़ के मिथाइल हो गया। अब एक हो सकता है C H two C H two, इधर से हमारी पूरी चैन जुड़ी होगी। मान लो ऐसे कोई चैन लगी हुई है और ऐसे ऐसे यहाँ से चैन लगी हुई, जैसे यहाँ से चैन लगी हुई है, यहाँ पे ब्रांच लगा हुआ है, वैसे यहाँ भी ऐसे चैन जुड़ी होगी। अब इसको हम क्या कहेंगे, देखो दो कार्बन वाला है एथ प्लस इसका जो सफिक्स है वो जोड़ देंगे इल, तो हो गया इथाइल, ये हो गया। अब देखो अब करते हैं, ठीक है, इतना समझ में आ गया। ऐसे ही तीन कार्बन का ले लो, C H two, C H two और सी एच थ्री, सॉरी यहाँ पे थ्री होगा, ठीक है। अब यहाँ से कोई जो चैन है वो जुड़ी होगी। अब देखो क्या करेंगे, एक दो तीन, तीन कार्बन वाला वर्ड रूट बता चुकी हूं मैं, तीन कार्बन वाले को बोलते हैं प्रोप प्लस आइल, ये हो गया प्रोपाइल। समझ में आया सबको? ब्रांचिंग के ब्रांचिंग जो लोकेंट मतलब प्रीफिक्स ऐड करेंगे तो कैसे, ब्रांच अगर कोई लगा हुआ है तो उसमें कौन सा प्रीफिक्स ऐड होगा, ठीक है। अब चलो थोड़ा कॉम्प्लेक्स प्रीफिक्स के बा, बारे में चर्चा कर लेते हैं कि अगर मान लो कोई लंबी चौड़ी ऐसे आ गई तो कॉम्प्लेक्स प्रीफिक्स। ओके, जैसे फर्स्ट एग्जांपल लेते हैं, यहाँ से कोई ऐसे चैन लगी हुई है और ये हमारा जो है ब्रांच है। ये सिंपल लग रहा है आपको, ये तीन कार्बन वाला है तो प्रोप हो गया, आइल लगा देंगे, प्रोपाइल हो गया हमारा। लेकिन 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 अगर हम इसमें एक और जोड़ दिए, ये पूरा प्रीफिक्स और ये पूरा ब्रांच की बात हो रही है, पूरा एल्काइल या ये सब ब्रांचिंग है, ये कोई हमारी मेन चैन नहीं है। मेन चैन हमारी ये है, यहाँ से कोई ब्रांच लगा हुआ है और वो प्रीफिक्स जो ऐड करते हैं उसके बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। समझ में आ रहा है ना? तो यहाँ पर देखो तीन कार्बन लगा होता है तो हम सीधा कह देते हैं हाँ प्रोपाइल है, लेकिन अगर यहाँ पर भी एक और आ गया तब हम क्या करेंगे, तब हमको करना पड़ेगा इसका भी नेमिंग करना होगा। जैसे ये देखो, पहले पहले समझ लो कि क्या है, क्या बोलना चाह रही हूँ मैं। देखो ये लगा हुआ है, यहाँ से अगर हमने कोई साइड चैन लगा दी, कोई ब्रांच लगा दिया, C H two C H two C H three, और यहाँ से मान लो हम एक और लगा दिए, तो हम इसकी बात अभी नहीं कर रहे हैं, अभी हम सिर्फ और सिर्फ साइड चैन के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। अब आओ, यहाँ से लगा हुआ है, अब हम इसकी पहले हम इसकी नेमिंग करेंगे फिर हम इसकी नेमिंग करेंगे, क्योंकि हमारा फॉर्मूला कहता है पहले हम प्रीफिक्स लिखते हैं then word root लिखते हैं। तो वर्ड रूट अगर लिखेंगे तो यहाँ पर देखो एक दो तीन चार पाँच छः, छः कार्बन वाले को हेक्स बोल देते हैं। अभी सफिक्स के बारे में बात करेंगे तो प्रीफिक्स, पहले प्रीफिक्स के बारे में बात करते हैं, तो ये हमारा प्रीफिक्स होगा, ठीक है। अब यहाँ इसकी नेमिंग करेंगे तो इसकी नेमिंग देखो कैसे करेंगे, तो इधर से नंबरिंग करो वन टू थ्री, ठीक है। इधर भी कर सकते हैं क्योंकि दोनों सेम है।
अब तीन कार्बन वाले के साथ देखो दूसरे नंबर पे हमारा क्या जुड़ा हुआ है, दूसरे नंबर पे जुड़ा हुआ है हमारा मेथ, क्योंकि मैंने बताया था कि अगर सी एच थ्री है और अगर इसमें से एक कार्बन के साथ तीन हाइड्रोजन जुड़ा हुआ है, एक हाइड्रोजन की कमी है तो एल्काइल ग्रुप आएगा, और एल्काइल ग्रुप आएगा तो एक कार्बन वाला है तो मेथ हो जाएगा, और मेथ प्लस एक आइल वाला ग्रुप है तो आइल सफिक्स इसका लग जाएगा, तो ये हो जाएगा मिथाइल। ठीक है, तो दूसरे नंबर पे हमारा एक मिथाइल जुड़ा हुआ है तो हम इसको लिखेंगे टू मिथाइल। अब देखो प्रीफिक्स हमने इसका लिख लिया, इसमें भी वही रूल फॉलो करेंगे, prefix plus word root plus suffix. अब इधर देखो प्रीफिक्स तो हमने ऐड कर, प्रीफिक्स तो हमने देख लिया, प्रीफिक्स ये वाला है हमारा, इस चैन के लिए हमारे लिए ये होगा ब्रांच, इसके लिए हम प्रीफिक्स लिख लिए टू, दूसरे नंबर पे आ रहा है हमारा मिथाइल। अब वर्ड रूट देखो इसका क्या है, वर्ड रूट एक दो तीन, तीन कार्बन वाले को क्या बोलते हैं, तीन कार्बन वाले को क्या बोलते हैं, प्रो। अब इधर देखो, इधर क्या हो रहा है, प्रीफिक्स की बात चल रही है, मतलब आइल लगेगा, तो इधर भी देखो एक हाइड्रोजन का कमी लग रहा है, इधर से जुड़ा हुआ है, एक इधर जुड़ा हुआ है, एक दो, ठीक है, इधर से कोई कार्बन चैन जुड़ी हुई है, तो हाँ ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो हम बात कर रहे हैं इसकी, तो इधर से टू मिथाइल प्रोपाइल हो गया। ठीक है, समझ में आया, समझ में आया कि नहीं आया, जल्दी बोलिए। अब अगला एग्जाम्पल लेते हैं, कई एग्जाम्पल करेंगे तो अपने आप समझ में आता है। दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं, देखो चलो इसका नेमिंग करते हैं। अब देखो, अब सबसे पहले हम नंबरिंग करेंगे। सबसे पहला रूल हमारा जो हमने फर्स्ट कंप्लीट किया था वो क्या किया था, सिलेक्शन ऑफ कार्बन चैन। अब कार्बन चैन इसमें तो देखो सेलेक्ट करो कार्बन चैन, कौन सी कार्बन चैन हम लेंगे, one two three four, one two three four, one two three four. अब ये क्या हो गया, यहाँ तो सारे चार चार कार्बन की चैन आ गई, तो हमारा सेकंड रूल फॉलो होगा। सेकंड रूल में क्या कहा गया था, कि जिसकी ब्रांचिंग सबसे ज्यादा होगी, जिस चैन में ब्रांचिंग सबसे ज्यादा होगी वो चैन हम सेलेक्ट करेंगे। अब देखो यहाँ से अगर करते हैं तो इस वाले चैन को अगर लेते हैं तो यहाँ पर दो ब्रांचिंग हो रही है। अगर हम इस वाले चैन को लेते हैं तो यहाँ दो ब्रांचिंग, यहाँ पर सिर्फ एक ब्रांचिंग हो रही है, समझ रहे हो ना। यहाँ से अगर ये वाली चैन हम सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ से देखो एक जुड़ा हुआ है, सिर्फ एक ब्रांचिंग हो रही है। और अगर यहाँ वाली को हम सेलेक्ट करते हैं, इस वाली चैन को अगर हम सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर एक और दो, दो ब्रांचिंग हो रही है, तो हम इस वाली चैन को सेलेक्ट करेंगे। ओके, इस वाली चैन को सेलेक्ट करेंगे तो नंबरिंग करो वन टू थ्री फोर। अब देखो फोर्थ नंबर पे हमारा फोर फोर कार्बन की चैन हो गई है। देखो दूसरे नंबर पे हमारा दो कार्बन वाला एथ, एक एक कार्बन वाला मेथ। देखो दो दो पहले देखो दो नंबर पे क्या आ रहा है, दो नंबर पे आ रहा है हमारा एथ, मतलब दो कार्बन की चैन लगी हुई मतलब एथ। तो एथ प्लस मैंने क्या बताया था, अगर ब्रांचिंग हो रही है तो उसमें क्या सफिक्स आएगा, आइल, तो हो गया ये इथाइल हो गया। अब देखो तीसरे नंबर पे कौन सा जुड़ा हुआ है, मेथ जुड़ा हुआ है, एक कार्बन वाला है तो मेथ, तो टू एथाइल थ्री मिथाइल। अब देखो अब ये सारी हमने चैन को लिख लिया। अब देखो मेन चैन में कितना है, एक दो तीन चार, चार कार्बन वाले के लिए ब्यूट, ब्यूट हो गया। अब इसमें सफिक्स क्या जोड़ेंगे, आइल, बस नेमिंग हो गई। प्रीफिक्स की नेम जो साइड चैन है उसकी नेमिंग आराम से कर लिए, ठीक है, समझ में आया। कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में आप बोल सकते हैं, क्लियर कर दिया जाएगा। ओके, तो अगला एग्जाम्पल लेते हैं हम। ये हमारी साइड चैन है, इधर से ये लगा हुआ है। चलो अब देखते हैं, एक दो तीन, एक तीन कार्बन की चैन है, एक दो, ये दो कार्बन की चैन है। तो हम नंबरिंग किसकी, जिस, जिसकी ज़्यादा चैन होगी, जिसकी नंबरिंग ज़्यादा होगी वो सेलेक्ट करेंगे। तो ये वाला सेलेक्ट करते हैं, तो ये वाला सेलेक्ट करेंगे तो वन टू थ्री, थ्री है। यहाँ वन नंबर पे एक देखो मेथाइल ग्रुप जुड़ा हुआ है, दिखा कि नहीं, ये एक मेथाइल ग्रुप जुड़ा हुआ है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे क्या, वन मिथाइल। और एक चीज और बता देते हैं कि ये जो डैश है, अगर हमारा जो नंबर नंबर होगा, अगर नंबर और लेटर के बीच में नंबर, देखो ये नंबरिंग है और ये लेटर है, तो हम बीच में डैश लगाएंगे। अगर नंबर और नंबर के बीच में अगर आ रहा है, मतलब जैसे कि वन टू आ रहा है, तो हम ये कॉमा लगाएंगे। अगर लेटर लेटर के बीच में आ रहा है, जैसे कि पहले एग्जाम्पल में दिखाते हैं, जैसे यहाँ पर देखो, यहाँ लेटर लेटर के बीच में है ना, लेकिन यहाँ पर हम नहीं करेंगे, मतलब यहाँ पर कुछ नहीं करेंगे, नो। यहाँ पर देखो लेटर नंबर और लेटर के बीच में आ रहा है, तो हम क्या करेंगे, डैश लगाएंगे। ठीक है, समझ में आया। यहाँ अगर नंबर नंबर के बीच में है तो कॉमा लगाएंगे। तो यहाँ पर वन, यहाँ पर नंबर और लेटर के बीच में है तो हम करेंगे one dash methyl, one one पे मिथाइल आ रहा है, और देखो one two three, three carbon वाले को प्रोप और प्लस आई। कितना आसान है, समझ में आ गया। ठीक है, अब अगला एग्जाम्पल लेते हैं। ओके, तो सबसे पहले नंबरिंग करते हैं, वन टू, इधर से भी वन टू, इधर से भी वन टू, कोई भी ले लो आप, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो वन पे हमारा क्या जुड़ा हुआ है, मिथाइल ग्रुप सबको दिख रहा है, तो लिखेंगे क्या, वन मिथाइल, वन मिथाइल। अब इधर देखो दूसरे वन मिथाइल और दो कार्बन वाली की चैन है, मतलब एथ, एथ और हमारा सफिक्स आई। समझ में आया सबको, वन मिथाइल इथाइल। ठीक है, एक और एग्जांपल करते हैं। नंबरिंग करो, वन टू, इधर से वन टू, इधर से वन टू, कोई सा भी ले लो आप। <clears throat> अब एक नंबर पे देखो आपके कितने ब्रांचेस लगे हुए हैं, तो ये तो मेन चैन हो गई हमारी, दो ब्रांच लगे हुए हैं एक एक नंबर पे, तो वन और ग्रुप कौन सा है, मिथाइल मिथाइल, तो वन वन पे एक मिथाइल, दूसरा फिर वन पे एक मिथाइल, दो मिथाइल लगे हुए हैं, दो के लिए हम यूज करेंगे डाई, दो के लिए हम डाई यूज करेंगे, तीन के लिए हम ट्राई यूज करेंगे, फोर के लिए टेट्रा यूज करेंगे। ठीक है, अगर मान लो यहाँ पर एक और लगा होता तो क्या करते, वैसे एक और लगना पॉसिबल नहीं क्योंकि कार्बन की वैलेंसी चार होती है, लेकिन फिर भी आप सपोज कर लो एक और लगा होता तो हम ट्राई यूज करते, एक और लगा होता तो टेट्रा। ठीक है, तो यहाँ पर दो लगे हुए हैं, तो दो लगे हुए हैं तो हम क्या लिखेंगे, डाई। और यहाँ पर देखो ग्रुप कौन सा है, ये मिथाइल, तो डाई मिथाइल। चैन क्या है हमारी, दो कार्बन वाली चैन, एथ और सफिक्स आई। समझ में आया, प्रीफिक्स सबको समझ में आ गया अच्छे से। अब हम बात करेंगे सफिक्स की। ओके, ओके, सफिक्स। तो हमने बात कर ली प्रीफिक्स की, हमने बात कर ली वर्ड रूट की। वर्ड रूट में समझ लो ना, एक कार्बन वाले को मेथ, दो कार्बन वाले को एथ, ये हमारा वर्ड रूट है। अब हम सफिक्स की बात करेंगे। देखो सफिक्स is, suffix दो प्रकार के होते हैं, एक तो प्राइमरी, एक सेकेंडरी। ठीक है, प्राइमरी सफिक्स अभी फिलहाल के लिए हम प्राइमरी सफिक्स के बारे में बात करेंगे, क्योंकि सेकेंडरी सफिक्स अभी तो अभी जितने क्वेश्चंस कराएंगे वो प्राइमरी सफिक्स पे होंगे। ठीक है, देखो प्राइमरी सफिक्स के बारे में थोड़ा सा कर लो। प्राइमरी सफिक्स जो होता है वो एक, अगर एक है, अगर सिंगल बॉन्ड है तो एन लगेगा, अगर डबल बॉन्ड है तो ईन लगेगा। हमारा जो सफिक्स है, मतलब सफिक्स मतलब जो बाद में लगता है, प्रीफिक्स का मतलब जो पहले लगता है, तो बाद में लगने वाला अगर दो दो डबल बॉन्ड है तो ईन, अगर ट्रिपल बॉन्ड है तो आइन। और इधर सेकेंडरी सफिक्स की बाद में बात करेंगे। ठीक है, ये हो गया। चलो एग्जाम्पल करते हैं। मान लो ये ऐसे दिया हुआ है, ये चलो नंबरिंग करो, one two three four, one two three four. एक इधर से भी हो सकता है पर दोनों सेम ही है। अगर इधर से करेंगे तो यहाँ भी एक ही ब्रांच है, इधर भी करेंगे तो इधर भी वही है। ठीक है, अब देखो सफिक्स के बारे में बात करेंगे। आ, एक चीज नोटिस करी, एक चीज नोटिस करी, देखो वन टू थ्री फोर, इधर से भी तो नंबरिंग कर सकते हैं, वन टू थ्री फोर, लेकिन सेकंड रूल थर्ड रूल हमारा क्या कहता था, lowest numbering, lowest locest locant numbering. देखो इधर से अगर हम इधर से नंबरिंग करें वन टू थ्री फोर, तो हमारा दूसरे नंबर पे लोकेंट आ रहा है, मतलब हमको नंबरिंग इधर से करनी होगी। ठीक है, okay. तो इधर से नंबरिंग करते हैं वन टू थ्री फोर। अब हम करते हैं क्या, अब हम इसका नेमिंग करते हैं। नेमिंग करो, वो नेमिंग में देखो सबसे पहले हम क्या करते थे, प्रीफिक्स, याद है ना, prefix plus word root plus suffix. तो प्रीफिक्स क्या है इसमें, प्रीफिक्स के बारे में इतनी देर तक चर्चा हो गई है। प्रीफिक्स दूसरे नंबर पे हमारा प्रीफिक्स आ रहा है, यहाँ पर एक कार्बन लगा हुआ है, एक कार्बन एक बॉन्ड बना रहा है, तीन हाइड्रोजन लगा हुआ है, मतलब कि कि एक हाइड्रोजन का कमी हो रहा है, मतलब कि आएगा आइल वाला, अल्काइल ग्रुप आएगा। तो दूसरे नंबर पे हमारा दूसरे नंबर पे आ रहा है, एक कार्बन वाला है, मतलब मिथाइल। डन है।
दूसरे नंबर पे आ रहा है मिथाइल, तो ये हो गया। अब देखो अब क्या करना है, वर्ड रूट लिखना है। वर्ड रूट क्या है हमारा, one two three four, one two three four. Four carbon वाले को बोलते हैं ब्यूट, ब्यूट बोलते हैं। अब देखो क्या करना है, अब हमारा आता है सफिक्स। अभी सफिक्स, सेकेंडरी सफिक्स की बात नहीं हो रही, और प्राइमरी सफिक्स में हमारा एन, ईन और आइन आता है। हमने बताया था कि एक जो सिंगल बॉन्ड बनता है उसमें एन लगता है। यहाँ आपको कहीं डबल बॉन्ड दिख रहा है, नहीं दिख रहा है, तो आपको एन लगा देना है सफिक्स। सिंगल बॉन्ड है तो एन। फिर ठीक है, कुछ नहीं हो गया, हमारा नाम नेमिंग हो गई। चलो एक और एग्जांपल लेते हैं। One two three four five six. एक तो इधर से नंबरिंग हो सकती है, दूसरी नंबरिंग इधर से भी हो सकती है, दोनों में सेम आ रहा है। जब दोनों में सेम आ रहा है तो किधर से भी आप नंबरिंग कर सकते हो, ठीक है। चलो इसका नाम लिखते हैं। अगर हम इधर से नंबरिंग करते हैं तो एक दो, दूसरे नंबर पे क्या आ रहा है हमारा, दूसरे नंबर पे हमारा आ रहा है एक ग्रुप आ रहा है मिथाइल ग्रुप, तो टू मिथाइल, सॉरी ये स्मॉल में होगा, टू मिथाइल। एक फाइव पे भी आ रहा है, फाइव, ये भी मिथाइल है, फाइव मिथाइल। और फिर क्या आ रहा है, फिर उसके बाद देखो देखेंगे क्या, आ, देखो प्रीफिक्स हो गया, प्रीफिक्स ये सारे हमने प्रीफिक्स का लिख लिया। अब हमारा वर्ड रूट क्या है देखो, one two three six carbon वाला है हेक्स, और बाद में सफिक्स सिंगल बॉन्ड है तो सफिक्स क्या लगाएंगे, एन। अब देखो इतना बड़ा लिखने मतलब अब टू मिथाइल फाइव मिथाइल बार बार इसको लिखने की जरूरत नहीं है। तो हमने आपको बताया था कि अगर दो अगर वही ग्रुप दो बार आए तो हम उसको डाइन डाई बोलते हैं, अगर तीन बार आए तो ट्राई बोलते हैं। अब देखो यहाँ पर दो बार आया हुआ है, पर मिथाइल मिथाइल दो बार आए, तो इसको तो हम ऐसे भी तो लिख सकते हैं two comma five, number number के बीच में आया मतलब कॉमा लगाएंगे, टू फाइव मिथाइल, सॉरी ये हो गया di methyl hexane, okay, di methyl hexane. अब देखो अगला एग्जांपल लेते हैं, ये हमारा एग्जाम्पल है। अब हम इसकी नंबरिंग करते हैं। इधर से करो वन टू थ्री, ओ इधर तो फर्स्ट लोकेंट हमारा थर्ड नंबर पे आ रहा है, ये तो गलत हो गया। इधर से करो वन टू, इधर से तो दूसरे नंबर पे आ रहा है, तो हम क्या सेलेक्ट करेंगे, इधर से हम नंबरिंग करेंगे one two one two three four five six, ठीक है, one two three four five six. अब इधर देखो दूसरे नंबर पे क्या लगा हुआ है, दूसरे नंबर पे हमारा लगा हुआ है मेथ, तो टू मेथाइल। अब देखो उसके बाद देखो फोर्थ, एक दो तीन चार, चौथे नंबर पे क्या लगा हुआ है, ए, एक दो तीन, तीन कार्बन वाला प्रोप, तो हो गया three propyl, sorry four propyl, fourth number पे लगा हुआ है टू मिथाइल फोर प्रोपाइल, और देखो छह कार्बन वाली चैन है हेक्सेन। ठीक है, समझ में आया। अब इसमें ये भी देखना है कि देखो मेथ है इधर प्रोप है, तो हमारा जो वर्ड रूट होता है, चलो अगले एग्जांपल समझते हैं, अभी इस एग्जांपल में रहने दो, अब अगला एग्जांपल लेंगे तो उसमें समझाएंगे। ओके, तो नंबरिंग करते हैं, one two three, one two, दूसरे नंबर पे आ रहा है, मतलब नंबरिंग इधर से होगी, one two three four five six. अब देखो दूसरे नंबर पे क्या है, दूसरे नंबर पे हमारा मेथिल लगा हुआ है, टू मिथाइल। तीसरे नंबर पे हमारा मेथिल लगा हुआ है, थ्री मिथाइल। फोर्थ नंबर पे क्या लगा हुआ है, एथेन लगा हुआ है, मतलब दो कार्बन लगा हुआ है, मतलब एथाइल। अब देखो अभी हम वर्ड रूट के बारे में बात नहीं कर रहे, अभी हम इतने को समझो। अब देखो क्या हुआ है, टू मिथाइल, पहले तो इसको हम ऐसे लिख लेते हैं, two comma three di methyl, यहाँ डैश मिथाइल, और इधर हो गया फोर एथाइल। अब देखो यहाँ समझने वाली बात क्या है, यहाँ पर देखो मेथ आ रहा है, इससे हमको मतलब नहीं है, डाई से मतलब नहीं है, हमारा जो वर्ड रूट है, वर्ड रूट तो हमारा एम है ना, मिथाइल है ना, मेथ है ना, तो देखो इधर एम आ रहा है और इधर ई आ रहा है, तो मतलब हमारा है कि जब अल्फ़ाबेट ऑर्डर, मतलब अगर अगर हमारा अल्फ़ाबेट देखें तो A B C D E, E पहले आ रहा है एम से, तो हम पहले प्रेफरेंस ई वाले को देंगे। तो हमारा जो फाइनल होगा वो हम लिखेंगे four ethyl, four ethyl Two three two comma three di methyl, देखो सिक्स कार्बन वाला है तो हेक्सेन, समझ में आया, फोर इथाइल टू, ठीक है। चलो तो आज हमने प्राइमरी सफिक्स के बारे में बात कर ली है, कल हम सेकेंडरी सफिक्स के बारे में बात करेंगे और थोड़ा सा क्वेश्चन इन और आइन वाले करेंगे। तो कल मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.